हेलो फ्रेंट्स, आप सभी का स्वागत टेक मशिन की न्यू वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रेडियेटर रेडियेटर जिसके बारे में आपने आज से पहले नहीं सुना होगा radiator engine को चलाने में work करता है बिना radiator के engine कुछ भी नहीं है तो दोस्तो आज की इस वीडियो को last तक जरूर देखना क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको पताने वाले हैं कि radiator को factor में कैसे बनाया जाता है radiator को बनाने के लिए सबसे पहले इसका आकारव डिजाइन तयार किया जाता है डिजाइन तयार होने के बाद उप्योग में लिया जाने वाले components aluminum plastic granules copper tube solder tar plug और other electronic components को उप्योग में लिया जाता है नेक्स्ट प्रोसेस में इन सभी components को अच्छे से fitting किया जाता है पर रेडियेटर में filters को लगाया जाता है साथ इसमें plug वर switch को भी लगाया जाता है अब इसमें diesel डाल कर checking किया जाता है कि सारे components सही से work कर रहे हैं या नहीं पूरी तरह से radiator सही पाय जाने पर इन्हें market में बिखने की इजाज़त मिल जाती है तो दोस्तों आप से भी ने देखा कि किस तरह से फैक्ट में रेडियेटर को बनाया जाता हैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहतरिन लगे होगी थैंक्स पर वाचिं इस वीडियो